झारखंड में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने झारखंड को करीब 4000 करोड़ रुपए की सड़क, पुल, रेल ओवरब्रिज परियोजनाओं की सौगात दी है। इन परियोजनाओं में राजधानी RANCHI के कचहरी चौक, पिस्का मोड़, बीजूपाड़ा और पिस्का मोड़ से पैमा तक सड़क निर्माण की परियोजना शामिल है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से झारखंड के कई हिस्सों में सड़क परियोजनाओं, पुल और रेल ओवरब्रिज निर्माण योजना की आधारशिला रखी गई। इसके साथ साथ आठ सड़क परियोजनाओं को राष्ट्र के नाम समर्पित किया गया। इन सारी परियोजनाओं पर तीन हजार तीन सौ पंचानवे दशमलव तीन आठ करोड़ की लागत आएगी। इस दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अलावा कि कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए केंद्रीय राज्य सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री वीके सिंह, केंद्रीय आदिवासी कल्याण मंत्री अर्जुन मुंडा, राज्य सरकार के कई मंत्री, राज्य के लोकसभा और राज्यसभा सांसद और विधायक मौजूद रहे। मधुबनी में एक ही परिवार के पांच लोगों की हत्या मामले में अब विपक्ष ने भी नीतीश सरकार पर निशाना साधा और इस कड़ी में PATNA स्थित RJD प्रदेश कार्यालय में पार्टी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए सरकार पर अपराधियों को संरक्षण देने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि मधुबनी में अपराधियों ने घर में घुसकर पांच लोगों की हत्या कर दी, जिससे यह साफ पता चलता है कि सूबे में अपराधी बेखौफ हैं, उन्हें किसी का डर नहीं। दरअसल होली के दिन मधुबनी के मोहम्मदपुर गांव में तालाब विवाद को लेकर एक ही परिवार के पांच लोगों को अपराधियों ने गोलियों से भून डाला और फरार हो गए, जिससे एक बार फिर से सूबे में लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल खड़े हो रहे हैं।
में लगातार आपराधिक घटनाएं हो रही हैं और हद तो तब हो गई जब आज एक ही परिवार के लोगों को चार चार लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया घर में घुस करके। हम लोग लगातार हमारे नेता सड़क से लेकर सदन तक आपराधिक घटनाओं को लेकर के सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, लेकिन सुशासन बाबू चुप हैं। अपराधियों का तांडव हो रहा है, अपराधियों के कोहराम से बिहार की।